हेलो बच्चों, हम डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन के द्वारा दी गई वर्कशीट्स को कर रहे हैं। आज हम क्लास सिक्स की साइंस सब्जेक्ट की वर्कशीट थर्टी फोर करेंगे। यह आपकी सेवनटीन फेब के लिए आई है। इसमें हम पौधों को जानिए के बारे में पढ़ेंगे। इससे पहले भी हम पौधों को जानिए से संबंधित बहुत सारी वर्कशीट कर चुके हैं और आप सभी जानते हैं कि अब रिवीजन शुरू हो चुका है। आइए देखते हैं कि अब वर्कशीट में क्या दिया गया है। पत्ती पर रेखांकित संरचनाओं को शिरा कहते हैं। आपने भी देखा होगा कि पत्तियों पर कुछ इस तरह की संरचनाएँ होती हैं। इन संरचनाओं को हम शिराएँ कहते हैं। यह शिराएँ दो प्रकार की होती हैं। जो इस तरह से जालिका रूप में होती है उसको हम जालिका शिरान्यास कहते हैं। जबकि कुछ पत्तियाँ लंबी होती हैं और उनमें इस तरह से लंबी लंबी रेखाएँ दिखाई देती हैं। इसे हम समानांतर शिराविन्यास कहते हैं। तो आइए अब इससे संबंधित प्रश्न करते हैं। दी गई पत्ती के आरेखित चित्र में जालिका और समानांतर शिराविन्यास बनाइए। यहाँ पर दो प्रकार की पत्तियाँ दी गई हैं। इस पर आपको शिराविन्यास बनाना है। ये पहली पत्ती में शिराविन्यास कुछ इस प्रकार से होगा, जबकि दूसरी पत्ती में समानांतर शिराविन्यास होगा। इसमें जालिकावत शिराविन्यास है और इसमें समांतर शिराविन्यास है। प्रश्न दो, नीचे दिए गए कथन सत्य या असत्य हैं, यह बताइए। तना जल का संवहन करता है, यह बिल्कुल सही है, क्योंकि पेड़ में जो जल है वो जड़ों से आता है, लेकिन यह तने से होता हुआ और पत्तियों तक पहुँचता है, इसीलिए जल का संवहन तने द्वारा किया जाता है। बी, नींबू के पौधे में शाखाएँ तने के आधार से निकलती हैं। यह गलत है। नींबू का पौधा इस तरह से पेड़ के रूप में होता है जिसमें शाखाएँ तने से आधार से नहीं निकलती हैं, अपितु यह तने के ऊपर से निकलती हैं और इस तरह से इस पर पत्तियाँ लगी होती हैं। प्रकाश संश्लेषण के दौरान कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकलती है। यह गलत है, क्योंकि प्रकाश संश्लेषण के दौरान पौधा ऑक्सीजन निकालता है। डी, टमाटर के पौधे का तना मोटा और कठोर होता है। यह बिल्कुल गलत है, क्योंकि टमाटर का के पौधे का तना छोटा होता है, पतला होता है और हरा होता है।
ई, खरपतवार नुकसानदायक नहीं होते हैं, यह भी गलत है। खरपतवार वे पौधे होते हैं जो फ़सल के साथ अपने आप उग जाते हैं, फ़सल को नुकसान पहुंचाते हैं। तो हम यह कह सकते हैं, प्रश्न दो का ए सत्य, बी असत्य, सी असत्य, डी असत्य और ई भी असत्य है। प्रश्न तीन, चित्र में दिए गए पेड़ से शब्दों को चुनकर खाली स्थान भरिए। पेड़ में ये शब्द लिखे हुए हैं और हमें इन शब्दों को यहाँ पर खाली स्थान में देखना है कि ये सही तरीके से कहाँ पर आते हैं, वहाँ पर हमें लिखना है। डैश पौधे को खड़े रहने में सहायता प्रदान करता है, तो आपको इनमें से ढूंढना है कि कौन सा हिस्सा पौधे का खड़े रहने में सहायता प्रदान करता है। तना पौधे पौधे को सीधा खड़ा करता है, तो यहाँ आंसर आ गया तना। तो हम इसको कर चुके हैं, इसलिए इसको अब क्रॉस लगा देते हैं। अधिकतर पौधे अपना जीवन चक्र डैश से शुरू करते हैं। पौधे अपना जीवन चक्र यानी पौधे जहाँ उगते हैं तो किससे उगते हैं? बीज से। तो यह भी हम कर चुके हैं, यहाँ पर आ जाएगा बीज। सी, शिराओं द्वारा पत्ती पर बनाई गई रेखांकित संरचनाओं को कहते हैं। शिराओं द्वारा पत्ती पर बनाई गई संरचनाओं को शिराविन्यास कहते हैं। तो यहाँ पर हम लिखेंगे शिराविन्यास। पौधे जिसके तने कमजोर होते हैं और वह सीधे नहीं खड़े हो पाते हैं, उन्हें डैश कहते हैं। उन्हें विसर्पी लता कहते हैं, क्योंकि ऐसे पौधे लताओं के रूप में दीवार पर चढ़ जाते हैं, इसीलिए इन्हें विसर्पी लता कहते हैं। यह नाम सर्प से आया है। जिस प्रकार सांप चलता है उसी प्रकार ये लताएँ भी दीवार पर चढ़ जाती हैं, इसीलिए इन्हें विसर्पी लताएँ कहते हैं। तो बेटा हम तना कर चुके हैं, शिरा विन्यास कर चुके हैं, विसर्पी लता और बीज। अभी हमारे पास दो बचे हैं, पर्णवृंत और समानांतर। गन्ने की पत्ती में डैश शिराविन्यास होता है, समानांतर शिराविन्यास होता है। आपने देखा है गन्ने की पत्तियाँ इस तरह से लंबी होती हैं और उसके अंदर इसी तरह से समानांतर रेखाएँ होती हैं, जिसको हम समानांतर शिराविन्यास कहते हैं। पत्ती का वह भाग जिसके द्वारा वह तने से जुड़ा होता है डैश कहलाता है। पत्ती का वह भाग जिससे वह तने से जुड़ा होता है उसे पर्णवृंत कहते हैं। इसे आप यहाँ पर दिए गए चित्र में भी देख सकते हैं, यह पर्णवृंत है। अच्छा बच्चों, आज की वर्कशीट में हमें इतना ही करना है। जल्द ही हम नेक्स्ट वर्कशीट के सॉल्यूशन के साथ मिलेंगे।